प्रसाद बाली खित्री बनाने के लिए ले रही हूँ एक कटोरी मूंकी दाल इसको अच्छे से थोड़ा ब्राउन होने तक भून लेंगे फिर उसी कटोरी में छोटे साइज का बास्मति ले रही हूँ आप गोविंद फोग चावल ले सकते हो या कोई खीर बनाने वाली चावल ले सकते हो डाल और चावल को आधे गंटे के लिए इसके बाद एक कढ़ाई में में सर्चो का पेल ली हैं इसमें आलू फ्राइ करने के जर्चो का इसके उप्याखते हैं और भीये में रलाफिंश निर्स देख को कण बनाना इसको निकाल लेते हैं अभी खुल गोबी में बड़ को बड़े सैच में काटी में प्राइब स्टोफना से निर्ग में प्राइब ओंर्णि ड्न प्राइब yapıyor को हम निद्रा-एर यहा कड़ा में फिर से सर्चा टिली इसमें दो सूखी मिर्च तोड़ के लिए हूं और इसमें कुछ गरम मसाला डाल रहे हूं थोड़ा सा भून जाए उसके बाद एक चम्मच जीरा ढाल रहे हूं अभी मसाला बनाने के लिए एक स्पून पूरा भर के ली हूं अद्रग पेष्ट और हाप स्पून धन्या पाउडर हाप स्पून हल्दी हाप स्पून कस्मिरी मीर्च ली हूं और तीखा खाना है तो डाल के एक पेश्ट बना लेंगे अभी मसाला वाला पेश्ट को टेल में डाल देते हैं यह मैं फ्रेस कोकोन अकली हूं लुक्टी बहुत डाल रहे हूं कर दो कर दो कि थोड़ा सा पानी डाल के में धुम लेती हूं अब जो दाल चबल बीको के रखी थी इसको एड़ करना है इसमें मसाले के साथ अच्छे से मिला के थोड़ा टाइम भून लेना है और देखे मैं हाप स्पून गरम मसाला पाउडर एड़ कर रहे हूं आज़र बीकटी दाल चबल वोन चुका है अभी बड़े से बरतन में इसको शीघ कर ले छेख क्राइगे कितरी बनाएंगे तो कौंटी बर भचाएगा उसमें डाली हूं अ अभी इसमें पानी डालेंगे एक बार में पानी नहीं डालेंगे इसको बारी-बारी करके डालना है देखिए मैं गरम पानी एड़ कर रहे हूं दाल चाब लबी बॉयल के लिए छोड़ देती हूं अभी इसमें तेज पत्ता एड़ कर रहे हूं और स्वाद अनुसर नमक डाल रहे हूं अब इसको ढपके पका लेंगे थोड़ा टाम बाद चेक कर लीजे अगर पानी सुख गया है तो इसमें फिर से पानी एड़ करेंगे आपको लग रहा होगा कि बार बार पानी क्यों एड़ कर रहे है इसका कारण है कि ज्यादा पानी आप एड़ करोगे तो खिच्री गिपने का डर रहता है और उबाल आता रहता है तो नीचे जलने का भी डर रहता है आप थोड़ा थोड़ा पानी एड़ कीजे गरम पानी और बीच बीच में चलाते रही है तो खिच्डी देखिए बहुत अच्छा बनता है अभी इसमें जो फ्राइ किया हुआ आलू डाल रही हूँ खुल को भी जल्दी से गल जाता है इसलिए इसको बात में एड़ करेंगे और बाकी का जो वेजिस है वो भी एड़ करेंगे मटर गाजर बीन्स कद्दू आप अपनी पसंद से सब्जी ले सकते हो और इसमें देखिए बेंगोली खिच्डी है प्रसाद का तो इसमें सक्कर ड जाल रहे हूं अभी फिर से ढख के पका लेते हैं देखिए चाबल भी गल चुका है और वेजिटवी बी उपक चुका है अभी आखरी बार गरम पानी एड़ कर रहे हूं टोटल में तीन बार पानी एड़ की अभी जो कॉरली फ्लावर था फ्राइ करके रखी ती उसको मेल है और गरम मसाले का भी बहुत अच्छे से समेल आ रहा है अब हमेशा ध्यान रखिए कि जो बाजर में बास्मती चावल मिलता है लंबा ग्रेन बाला ओ यूज मत किजिए जो छोटे ग्रेन का चावल रहता है जैसे की गोबिंदु भॉक चावल या अपने अपने सहर की सबसे जो चावल मेंता है पास्मती चावल खीर बनाने वाला या खित्री बनाने वाला ऐसा चावल यूज कीजिए बहुत अच्छा लगता है मूमें घुल जाता है देखिए इसके पर में भूरना हुआ जीरा पावडर डाली एक चमच और इसके उपर दो चमच घी डाल र जाग है यह खित्री को सपेशली दुर्गा पूजा के टाइम पर मा दुर्गा मा को चड़ाया जाता है प्रसाद में प्रसाद में चड़ाया जाता है तो हम लोग को भी मिलता है जहां जहां पंडल होता है खाने में बहुत टेष्टी होता है इसके साथ लावडरा मिलता है टमाटर चटनी रहता है, मिठाई रहता है बहुत सारे चीज रहता है बैंगन फ्राइ और सब चीज तो मैं एक वीडियो में नहीं share कर सकती, इसके दूसरी वीडियो में मैं लावरा कैसे बनाते है, उसका recipe share करूंगी तो guys खाने के लिए तैयार है मैं खा लेती हूँ और आप भी घर पे बनाईए, फैमली के साथ एंजोई कीजिए ये रेली बहुत ही टेस्टी होता है, जिनको पता नहीं वो प्लीज बना के खाईए और अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए जो नए है प्लीज सब्सक्राइब कीजिए देखने के लिए थैंक यू